एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है pi Network से जुड़ी हुई, जहां पर अगर हम pi coin की बात करें, जिस प्रकार से अभी अगर आप देखें जो इस कॉइन का प्राइस आपको देखने को मिलेगा ऑलमोस्ट ये 33 डॉलर पर ट्रेड कर रहा है। प्राइस 24 आवर्स में लगभग यहाँ पर 156% बढ़ा हुआ है। मतलब अलग अलग एक्सचेंजेस की अगर हम बात करें, अभी तक pi Network अगर आप देखें दुनिया में काफ़ी ज़्यादा फॉलोअर्स इसके देखने को मिलेंगे। ऑलमोस्ट यहाँ पर इनका जो नेटवर्क है उसको लगभग 21 लाख से ज़्यादा लोग फॉलो करते हैं ट्विटर पर भी, और इसकी जो माइनिंग है वो लगातार आप देख सकते हैं इनकी एप्लीकेशन पर देखने को मिलती है। मतलब वहाँ पर जो आपके कॉइन्स है वो आपको देखने को मिलेंगे। और इस प्राइस बेसिस पर अगर आप देखेंगे तो आपके पास अगर यहाँ पर दस कॉइन भी होते हैं तो आपके पास यहाँ पर लगभग 330 डॉलर के कॉइन हो रहे हैं, मतलब 330 डॉलर के कॉइन हो रहे हैं। तो क्या यहाँ पर आपको उसे सेल कर देना चाहिए? क्या सच में यहाँ पर जो प्राइस है pi coin का वो लगभग 33 डॉलर हो चुका है? ये यहाँ पर एक काफ़ी बड़ा सवाल है। तो इसको लेकर अगर हम देखें अभी तक ऑफिशियली इनकी टीम के द्वारा कोई भी अनाउंसमेंट नहीं की गई है, जिस वजह से यहाँ पर अगर हम प्राइस की बात करें, जो प्राइस अभी आप इस कॉइन का देख रहे हैं वो यहाँ पर pi coin से रिलेटेड नहीं है, मतलब pi Network से रिलेटेड कॉइन नहीं है। मतलब ये जो कॉइन आप देख रहे हैं, अगर हम यहाँ पर वेबसाइट की बात करेंगे सीएमसी पर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो वेबसाइट है वो भी यहाँ पर रियल वाली ही कनेक्टेड है इनके एक्सचेंज के द्वारा भी। सीएमसी पर यहाँ पर आप देख सकते हैं थर्टी डॉलर के आसपास वॉच लिस्ट भी अच्छी खासी यहाँ पर क्रिएट हो चुकी है। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं जो इन्फॉर्मेशन है वो इनके द्वारा शेयर की गई है। Pi Network has faced its fair share of controversy recently. Please note that mainnet is not launched yet and the price displayed below for the certain exchanges. जहां पर इनका यही कहना है कि अभी तक mainnet launch नहीं हुआ है, तो मेननेट लॉन्च नहीं हुआ है तो कैसे हम यहाँ पर हमारे कॉइन को एक्सचेंजेस पर लिस्ट कर सकते हैं। और अगर एक्सचेंजेस पर लिस्ट कर रहे हैं तो पहले हम हमारे कस्टमर्स को, हमारे फॉलोअर्स को यहाँ पर बताएंगे, उसके बाद यहाँ पर इसकी जो लिस्टिंग है वो वर्ल्ड वाइड अलग अलग एक्सचेंजेस पे होगी, क्योंकि इस नेटवर्क को काफ़ी लोग फॉलो करते हैं, काफ़ी लोग यहाँ पर pi की माइनिंग करते हुए भी नजर आ रहे हैं, जिस वजह से सबसे बड़ा सवाल है। और काफ़ी लोग ये सोच रहे हैं कि अगर यहाँ पर बाय सेल हो रहा है कॉइन तो क्यों ना हम यहाँ पर सेल कर दें। काफ़ी लोगों के पास यहाँ पर लाखों कॉइन्स है, तो कहीं ना कहीं अगर सेल करेंगे तो आप इस प्राइस के अनुसार देख सकते हैं जो प्राइस होगा लगभग यहाँ पर कितना ज़्यादा उनको मिलने वाला है। इसके अलावा अगर हम यहाँ पर अदर एक्सचेंजेस की बात करें, यूबी ग्लोबल ने अपडेट दी है। यूबी एक काफ़ी बड़ा एक्सचेंज है वर्ल्ड वाइड, अगर आप देखें ट्रेडिंग वॉल्यूम पर यहाँ पर लगभग टॉप टेन के अंदर आता है। एक्सटी डॉट कॉम ने भी यहाँ पर अपडेट दी है इसकी लिस्टिंग की, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर यूबी पर लगभग ये थर्टी सिक्स डॉलर पर ट्रेड कर रहा है, एक्सटी डॉट कॉम पर लगभग ये थर्टी फोर डॉलर पर ट्रेड कर रहा है, जिस वजह से यहाँ पर जो pi coin है उसको लेकर काफी ज्यादा यहाँ पर बातें होते हुए नजर आ रही है मार्केट में कि pi coin को यहाँ पर सेल करके एक अच्छा प्रॉफिट आप यहाँ पर अर्न कर सकते हैं। लेकिन अगर हम यहाँ पर सेल की बात करें, सेल यहाँ पर होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। लेकिन अगर आप यहाँ पर बाय करने के बारे में सोच रहे हैं तो बिल्कुल आपको इसे बाय नहीं करना चाहिए। उसका सबसे बड़ा रीजन है यहाँ पर ऑफिशियली कोई भी अपडेट इनकी टीम के द्वारा नहीं दी गई है। मतलब अगर हम यहाँ पर pi Network की बात करें ऑलमोस्ट 2.1 मिलियन फॉलोअर्स आपको इनके ट्विटर हैंडल पर देखने को मिलेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं announcement of the launch of Pi network on Huobi exchange, it is not also authorised by PICT. जहां पर जो अपडेट ह्यूबी के द्वारा दी गई है इसकी लिस्टिंग को लेकर, उसे अभी तक PICT मतलब pi Network के द्वारा ऑथोराइज्ड नहीं किया गया है। इस वजह से आपको ये समझना चाहिए कि पाई ने अभी तक यहाँ पर अपना जो मेन नेटवर्क है उसे लॉन्च नहीं किया है, मेन नेट को लॉन्च नहीं किया हुआ है। तो आपको यहाँ पर जो भी ट्रांजेक्शन हो रहा है, अगर आप बाय सेल करने के बारे में सोच रहे हैं तो उससे अभी आपको बच के रहना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर एक प्रकार का जो स्कैम है वो आपके साथ हो सकता है। तो अभी भी हमको यहाँ पर इंतजार करना चाहिए pi Network की तरफ से जो अपडेट आएगी। अगर यहाँ पर यह कहा जाता है कि हमारे द्वारा कोई भी ऑफिशियली ऐसे अनाउंसमेंट नहीं हुई है, ये जो कॉइन आप देख रहे हैं ये हमारी टीम का नहीं है, pi Network का नहीं है, तो आप देखेंगे ये जो कॉइन अभी यहाँ पर 32 डॉलर के आसपास ट्रेड कर रहा है, ये यहाँ पर लगभग एक डॉलर के नीचे भी आ जाएगा, मतलब अर्श से फर्श पर आता हुआ ये कॉइन नजर आ सकता है। तो आपको यहाँ पर इंतजार करना है। और अगर माइनिंग की बात करें तो वहां पर आप देख सकते हैं अभी भी जो अपडेट्स है केवाईसी को लेकर वो pi Network के द्वारा दी जा रही है। और कोई भी अपडेट पाने के लिए दोस्तों चैनल से जुड़ जाएं, साथ ही टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें। Thank you.